नमस्कार दोस्तों, हेल्पफुल चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज हमारा टॉपिक है कि मूलांक एक। जी हाँ दोस्तों, पूरा मूलांक एक से जिस किसी व्यक्ति का मूलांक एक है, मैं ये पूरी मूलांक सीरीज़ चालू कर रहा हूँ, मूलांक एक से लेकर नौ तक की सीरीज़ में। उस सब में आज मूलांक एक का स्टार्ट करते हैं। मूलांक एक सीरीज़ वालों का कब लकी ईयर होगा, किस दिन कब शादी होगी, किस ईयर में दुर्घटना होगा, कब नौकरी, शादी और कब मृत्यु, ये पूरा मूलांक एक वालों के बारे में एक सारणी बनाई है, ये टेबल बनाई गई है। तो ये इस पूरी टेबल को आप लोग अपने आप से जांच कर सकते हैं और इस तरीके से फाइंड आउट कर सकते हैं अपने अपने बारे में। तो दोस्तों ये रही मेरी वीडियो, अगर आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना, चैनल की जो रेड बटन है उसको क्लिक है उसको बगल में प्रेस कर दीजिएगा, उसके बगल में रिंग बेल है उसको प्रेस कर दीजिए ताकि नई वीडियो अपलोड होने पे नोटिफिकेशन के रूप में आपको मिल जाए। और कोई समस्या हो तो आप मुझे बताएं, ठीक है, और मैं आपको सब चीज़ बताता हूँ। तो चलते हैं वीडियो की ओर। अब यहाँ पे कैसे बनाना है कि मूलांक एक, मूलांक एक क्या होता है, मूलांक कैसे फाइंड आउट करते हैं। मूलांक फाइंड कर, फाइंड आउट करने के लिए जो आपकी जिस दिन आपका जन्म होता है, जिस तारीख को उसका आपका जन्म होता है, वही आपका मूलांक होता है। जैसे कि यहाँ पे मैंने लिखा है कि अगर सत्रह तारीख को आपका जन्म हुआ है तो आपका मूलांक आठ हुआ, तो सत्रह का सिंगल डिजिट में कन्वर्ट करेंगे one plus seven is equal to eight, eight number मूलांक यानी, और एट नंबर होता है शनि का, शनि यानी कि आपकी पूरी पर्सनैलिटी शनि पे आधारित होगी। शनि ग्रह का आपके जीवन में बहुत महत्व होगा। तो अब यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे मैंने मूलांक एक से स्टार्ट किया है तो मूलांक एक लिख लिया मैंने, यहाँ पे लिखा है, एक तरफ बनाया है मूलांक, ठीक है, और मित्र नंबर लिखे हैं मूलांक के, मूलांक एक के मित्र नंबर हैं क्या, मूलांक एक की औसत आयु भी निकालने का समय लिखा है, शत्रु नंबर कौन कौन से होते हैं वो भी यहाँ पे लिखा है। तो मूलांक एक कैसे होता है, जिनका जन्म एक तारीख को होता है, उन्नीस तारीख को होता है या अट्ठाईस तारीख को होता है, उनका मूलांक एक तारीख होता है। इनके मित्र होते हैं एक, होते हैं एक दो तीन पाँच नौ, एक सूर्य, दो चंद्रमा, तीन गुरु, पांचवा बुध, नौवां मंगल, ठीक है। मूलांक एक के शत्रु नंबर जो होते हैं चार छः सात आठ, चार राहु, छः वीनस, सात केतु, आठ सैटर्न, ठीक है। अब इनका जन्म ईयर जिस वर्ष होता है वो आप लोग लिख लेते हैं। जैसे कि मैंने माना यहाँ पे इनका जन्म हुआ दो हज़ार एक में हुआ, और तो इनका जन्म वर्ष का अगर हम सब टोटल करें यानी कि सिंगल डिजिट में करेंगे two plus zero plus zero plus one is equal to three, तो थ्री नंबर आ गया। अब हम लोग टू थाउजेंड टू थ्री जो आया है उसको पूरे इस ईयर में सब में जोड़ते जाएंगे। दो हज़ार एक में तीन जोड़ा, दो हज़ार चार, दो हज़ार चार में फिर तीन जोड़ा, सात, दस, तेरह, सोलह, उन्नीस, इक्कीस, चौबीस, सत्ताईस, तीस, तैंतीस, छत्तीस, उनतालीस, इकतालीस, इस तरीके से मैंने ये एक ईयर बना ली। तो ऐसे आप लोग भी ईयर बना लेना। अब हमने एक तरफ से कॉलम बनाया है दुर्घटना, दूसरा तीसरा कॉलम बना है लाभ, फिर नौकरी, शादी, फिर मृत्यु का वर्ष, ये सब चीज़ मैंने कॉलम बनाया है। तो अब दुर्घटना कैसे दिखाएंगे, अगर दो हज़ार एक में पैदा हुए हैं तो वहाँ पे दुर्घटना नहीं होगी क्योंकि इसका सब टोटल तीन नंबर आया है और एक और तीन आपस में मित्र हैं तो दुर्घटना नहीं होगी। अब दो हज़ार छः में दुर्घटना होगी, इसलिए मैंने टिक का चिन्ह लगाया है। 2006 में दुर्घटना क्यों हो रही है? क्योंकि दो प्लस चार is equal to छः और एक नंबर छः में थोड़ा शत्रु है, तो वो वर्ष इनके लिए ठीक नहीं जाएगा। दुर्घटना का मतलब ये नहीं कि एक्सीडेंट हो जाए, कुछ ना कुछ उस साल में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम बनी ही रहेगी। अब 2007 में है तो 2007 का भी अगर सब टोटल करें तो 9 आता है, 9 नंबर इसके लिए हानिकारक नहीं है, तो कोई दुर्घटना कोई हानि नहीं होगा, अच्छा समान वर्ष जाएगा। 2010 निकालते हैं, 2010 का भी 3 नंबर आता है, है ठीक है, तो इसमें भी कोई दुर्घटना नहीं होगी, ठीक है। 2010 में ये आला 2010 में कोई दुर्घटना नहीं होगी। फिर 2013 आता है, 2013 यानी कि तीन एक चार और चार दो छः, इसमें दुर्घटना हो सकती है, नुकसान हो सकता है। फिर ने सोलह आता है, छः सात दो नौ, इसमें नहीं होगी। तो इस तरीके से हम लोग निकाल सकते हैं। और आप तीन का है, जैसे जैसे 2001 को हमने सब टोटल किया तो तीन आया, तीन को हम लोग अगर एक एक वर्ष के रूप में हर साल का निकाल लें तो उसका भी निकाल सकते हो आप हर साल, ठीक है। तो मैंने डायरेक्टली बताया। तो अब इनके हमने लाभ वाले वर्ष कौन कौन से होते हैं, जनवरी, फरवरी, मार्च, मई, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर। अब इनकी नौकरी क्या होती है कि नौकरी देखिए, नौकरी कभी आप स्टार्ट होगे जब आपका क्या कहते हैं एक आपका वर्ष स्टार्ट हो जाएगा या अप्लीकेबल होता है अब नौकरी करने के लिए। तो नौकरी करने के लिए जब अप्लीकेबल हो गए, हम मान लेते हैं ये 20 वर्ष या 21 वर्ष के बाद, तो उसमें मैंने इनका जन्म ईयर का वर्ष का तीन जोड़ लिया, तो दो हज़ार तीन या तेईस, तो तेईस में एक जोड़ा जो इनके मित्र नंबर है वो ईयर, यानी कि चौबीस, छब्बीस, सत्ताईस, उनतीस या तैंतीस, इस वर्ष में ये नौकरी करते हैं, ठीक है। शादी क्या है, ऐसे इक्कीस वर्ष के बाद ही हम लोग मानते हैं, तो इक्कीस में तीन है तो इनके मूलांक जो मित्र नंबर वो जोड़ते हैं पच्चीस, सत्ताईस, बत्तीस, छत्तीस, सैंतीस, अड़तीस, उनतालीस, इकतालीस या पैंतालीस वर्ष तक शादी होती है। अब मृत्यु ईयर में इनकी मृत्यु ईयर हमेशा नौ के साथ वाले ही ईयर में होगी, है, देख लीजिएगा, आप चेक कर लीजिएगा। तो 2000 इसको कैसे निकालें, 2001 का जो अगर हम सब टोटल करते हैं तीन आता है तो 20 उस ईयर का हाफ का नंबर का ये twenty plus three, twenty multiply three plus zero multiply one into three, यानी कि sixty plus three is equal to sixty three. तो औसत आयु इनकी तिरसठ साठ प्लस होती है, और ये प्लस इसमें फिर नाइन नौ जोड़ते आएंगे तो बहत्तर, फिर नौ इक्यासी, नब्बे और निन्यानवे, इस तरीके से हम जोड़ के इनकी आयु निकाल सकते हैं। तो ये रही मेरी वीडियो, अगर आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, लाइक करिए, शेयर करिए, please please subscribe the channel. और कोई समस्या हो मेल कर दीजिए nitin549@gmail.com पे। दोस्तों धन्यवाद दोस्तों हेल्पफुल चैनल को देखने के लिए।